Hello dear students, today we will discuss worksheet number 91, जीव जन कैसे जनन करते हैं। तो इसमें क्वेश्चन है, सिर्फ क्वेश्चन आंसर देखते हैं। एक पुष्प एक लिंगी होता है यदि इसमें केवल पुंकेसर होता है, केवल स्त्री केसर होता है, पुंकेसर अथवा स्त्री केसर, पुंकेसर एवं स्त्री केसर। तो एक लिंगी पुष्प में या तो पुंकेसर होगा या स्त्री केसर, एक चीज होगी। ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू, किसी पुष्प में उपस्थित उसके विभिन्न भागों को बाहर से अंदर की ओर के सही क्रम में लिखिए। तो बाहर सबसे पहले होता है बाह्य दल, उसके बाद दल होता है, फिर पुंकेसर होता है, फिर अंडाशय और वर्तिकाग्र। तो ये आंसर इसका सही है, क्योंकि बाह्य दल है, दल इन्होंने नहीं लिखा, कोई बात नहीं, पुंकेसर है, अंडाशय और वर्तिकाग्र तो एक साथ ही होते हैं, अंडाशय के ऊपर वर्तिकाग्र होता है। ठीक है, तो इसकी जगह अगर स्त्री केसर भी ले सकते थे कि बाह्य दल, दल, पुंकेसर और स्त्री केसर, लेकिन हमारे पास जो आंसर है उसमें ये बेस्ट है। अब प्रश्न नंबर तीन, नीचे दिए गए चित्र ए और बी की तुलना करिए और उत्तर दीजिए कि पुष्प के और मानव मादा जनन तंत्र के किन भागों में निषेचन क्रिया होती है। तो इसमें है ए, पुष्प में तो होती है अंडाशय में, है ना, और मादा जनन तंत्र में होती है फैलोपियन ट्यूब में, तो हम या अंडवाहिका में। तो हम देख लेते हैं कि इसमें क्या है आंसर। तो अंडाशय एवं अंडवाहिका, तो इसका भी पहला आंसर यही ठीक है, फर्स्ट ए। थर्ड का ए हो गया आंसर, अंडाशय एवं अंडवाहिका। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दिया गया चित्र निषेचन से पहले पुष्प के स्त्री केसर का अनुप्रस्थ काट है। निषेचन से पहले नर एवं मादा कहाँ होंगे? नर एवं मादा युग्मक। तो सबसे पहले तो हम इसमें ई और लिख लेते हैं, इसमें ई नहीं है, ये ई है, A B C D E, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ ए बी दे रखा तो ए आंसर हमारा नर युग्मक ए पे होगा, तो नहीं, नर युग्मक ए तो फिर ए से चला है, फिर बी तक पहुंचा, फिर सी तक पहुंचा, फिर ई तक पहुंचा है, फिर डी तक पहुंचा, तो करेक्ट तो क्या होगा, ये ई पे होगा नर युग्मक, और मादा युग्मक कहाँ होगा, डी पर। ठीक है, मादा युग्मक डी पर और नर युग्मक ई पर निषेचन से तुरंत पहले, तो ये इसका आंसर होगा। अब देख सकते हैं, देखो यहाँ से ए से चला है नर युग्मक, बी से होता हुआ, सी से होता हुआ, ई से होता हुआ डी तक पहुंचेगा, तो ई जस्ट पहले ई और डी पे होंगे और डी के पर ही इनका निषेचन हो जाएगा। इस तरह से हमारी ये छोटी सी वर्कशीट कंप्लीट हुई। आप आंसर दोबारा से देख सकते हैं, ठीक है।